हेलो दोस्तों, सभी को नमस्कार। स्वागत है एक बार फिर से आपका एक नए video में। और इस video में हम बताने वाले हैं आपको मालाबार नीम के बारे में, क्योंकि बहुत सारे किसान भाई हमारे comment कर रहे थे कि malabar neem का एक जो हमने video दिया था उसमें उसको देखने के बाद लोग पूछते हैं कि हम पौधे कहाँ से ख़रीदें या बीज कहाँ से ख़रीदें। तो इस video में आपको जानकारी पूरी मिलेगी। और जहाँ एक तरफ सागौन के जो पेड़ होते हैं वो बीस से पच्चीस साल लग जाते हैं, वहीं जो मालाबार नीम होता है वो पाँच से छः साल में तैयार होता है कटाई के लिए, बहुत ही अच्छी कास्ट में बिकता है। तो अब पूरी जानकारी आपको इसमें मिलेगी इसमें। और अगर आपने पहले वाला video नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में आपको video मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं, आपको पूरी जानकारी मिलेगी। और अगर आपने पूरा मन बना लिया है कि आपको लगाना है malabar neem ki kheti करनी है, तो पौधे बहुत ही सस्ते मिलते हैं, ज़्यादा महंगे नहीं मिलते हैं। लेकिन नर्सरी वाले बहुत ही महंगी कास्ट में बेचते हैं और ज़्यादा कास्ट का पौधा बताकर उसको बेचते हैं, सौ रुपये तक का पौधा बेच देते हैं। लेकिन ये पौधा जो है पच्चीस से तीस रुपये का मिल जाता है आसानी से। तो जो video, इस video के अंत में आपको एक मोबाइल नंबर भी देंगे, उस पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और वहाँ से पौधे आप खरीद सकते हैं। कहीं भी आपको ऑल इंडिया में कहीं भी रहते हैं आप तो पौधे आप मंगा सकते हैं, लेकिन क्वांटिटी थोड़ा बड़ी होनी चाहिए, यानी एक हज़ार पौधे या कितनी भी आप मंगाएं, लेकिन ट्रांसपोर्टेशन कास्ट जो होती है वो आपकी तरफ से लगती है। और पच्चीस से तीस रुपये के रेंज में, क्योंकि थोड़ा थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चलते रहते हैं पेड़, इसलिए आप इस इस रेट में आप आसानी से खरीद सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपको जानकारी नहीं है मालाबार नीम के बारे में, तो हमने जो पहले video बनाया था तो आप उस उसको पहले ज़रूर देखिए, और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है और इस video के अंत में भी मिल जाएगा, आई आई बटन में हमने दिया हुआ है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि पहले आप वो video ज़रूर देख लें, जिससे आपको मालाबार नीम की पूरी जानकारी सही सही मिल सके। इसके बाद आप यह video देखें। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि मालाबार नीम को बेचने का प्रोसेस जो होता है वो क्या होता है। तो जिस समय आप पौधे या बीज खरीदते हैं उस समय जो बिल मिलता है उसे आपको संभाल कर रखना होता है। और जब आपके पेड़ कटाई के लिए तैयार हो जाते हैं तब आपको अपने ज़िले के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को या पर्ची वो जो मिलती है वो दिखानी होती है और एक एप्लीकेशन लिख कर देनी होती है कि आपने ये पेड़ लगाए थे जिन्हें आप कटाई करना है। इसके बाद आपको एक अनुमति पत्र मिलता है, तब आप आराम से अपने पेड़ कटवा सकते हैं। यदि आपको पा, आपके पास कोई बिल या रसीद बीज खरीदते या पेड़ पेड़ खरीदते समय नहीं मिली है, तो जब आप बीज या पौधे खरीदते हैं और लगाते हैं अपने खेत में, उस समय किसी नर्सरी की शॉप से एक बिल बनवाकर आपको रख लेना चाहिए, जिससे आपको कोई आगे दिक्कत ना आए। तो अब बात करते हैं बीज खरीदने की। तो बीज आप कई जगह से खरीद सकते हैं, किसी अच्छी नर्सरी से मंगवा सकते हैं या फिर ऑनलाइन ले सकते हैं। और जल्दी ही मेरी वेबसाइट पर भी आपको ये बीज मिलने लगेगा। बीज लगाने का जो प्रोसेस होता है वो थोड़ा लंबा होता है और उसमें जर्मिनेशन जो होता है वो थोड़ा कम होता है, इसलिए यदि आप पौधे लगाते हैं तो आपका समय बच जाता है और पौधे जल्दी तैयार हो जाते हैं। तो अब बात करते हैं पौधों की। तो पौधे आपको दो से ढाई फीट हाइट के लगाने चाहिए, इससे ज़्यादा बड़े पौधे आप लेने की ना सोचें, क्योंकि उनमें जो पौधे मरने का रेट होता है वो ज़्यादा होता है और ये पौधे बहुत ही जल्दी ग्रोथ कर जाते हैं। इसलिए अगर आप बड़े पौधे लेते हैं तो आपको थोड़ा नुकसान हो सकता है। आप दो से ढाई फीट के पौधे लें, बहुत ज़्यादा तीन फीट के लें, इससे ऊपर पौधे आप बड़े ना लगाएं।
और बात करें पैसों की तो हमने कई जगह पूछा है तो वहाँ पर 50 से लेकर 100 रुपये की रेंज में पौधे बताते हैं। दोस्तों अगर आपके आसपास कहीं अच्छी नर्सरी है तो आप वहाँ से ख़रीद सकते हैं पौधे, लेकिन 40 रुपये के ऊपर आप बिल्कुल मत खरीदिएगा, क्योंकि तीस रुपये तक का पौधा यहाँ अच्छा खासा मिल जाता है। 25 से 30 रुपये की रेंज में पौधे रहते हैं। और अगर आपके आपको 1000 पौधों के आसपास ज़रूरत है या आप दो तीन लोग मिलकर भी मंगवा सकते हैं तो हम आपको एक स्क्रीन पर नंबर दे रहे हैं, इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं या कॉल नहीं रिसीव होता है तो आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, उसके बाद आपको कांटेक्ट कर लेंगे लोग। और आपको पूरी गारंटी के साथ जब आप एड्रेस देते हैं तो आपके वहाँ जितने पौधे आप मंगाते हैं उससे दो चार पौधे एक्स्ट्रा ही आपके यहाँ पहुँचा दिए जाते हैं बहुत ही आसानी से। और जो ट्रांसपोर्टेशन कास्ट होती है, भाड़ा होता है, वो आपको वहन करना होता है, चाहे आप जहाँ रहते हो वहाँ के लिए मंगाते हैं तो आप चाहे अपनी गाड़ी भेज सकते हैं या फिर जो आपका एड्रेस होता है वहाँ के लिए ट्रांसपोर्टर से बात करके आपको बता दिया जाता है कि इतना खर्चा आ रहा है, तो उस हिसाब से आप मैनेज कर सकते हैं। और आप जो महोगनी वगैरह लगाते हैं उसके बीच में भी इसकी खेती कर सकते हैं, उसके बीच बीच में पौधे लगा सकते हैं, जिससे आपको जल्दी ही कटाई के लिए तैयार हो जाते हैं ये, और वो थोड़ा देर में तैयार होती है तो आपको लगातार पैसे मिलते रहते हैं। तो दोस्तों ये video हमने इसीलिए बनाया कि आपको थोड़ी जानकारी मिल जाए, और अगर आपको जानकारी ये अच्छी लगी है तो इस video को एक लाइक कीजिए, अपने किसान भाइयों को शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं किसी नए video में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।